हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे इफ़ के साथ इस ब्लैंक फंक्शन का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ डेटा है, यहाँ पर नेम्स है हमारे पास और उनकी ईमेल और फ़ोन है। तो दोस्तों यहाँ पर नेम के सामने या तो उसका ईमेल होगा या फ़ोन होगा, दोनों साथ नहीं हैं। या तो हमारे पास फ़ोन नंबर अवेलेबल है या ईमेल एड्रेस अवेलेबल है। अब हमको यहाँ पर चौथे कॉलम में, रिजल्ट वाले कॉलम में फार्मूला लगाना है और हमको यहाँ पर जिसका ईमेल है वो यहाँ पर शो होना चाहिए और जिसका फ़ोन नंबर है वो यहाँ पर शो होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम कैसे करेंगे देखते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर आना है रिजल्ट वाले कॉलम पर। यहाँ पर आपको यूज़ करना है if equal to if bracket open is blank bracket open. आपको यहाँ पर सेल को सिलेक्ट करना है बी सेवन को, ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। अगर आपका यह सेल ब्लैंक होगा तो कॉमा आपका सेल सी सेवन आना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपको यहाँ पर कॉमा लगाना है, आपका वापस से यही सेल आ जाना चाहिए। अब आप ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। आपको सिंपली से ड्रैग कर देना है। तो देखिए गाइस, जिन लोगों का हमारे पास फ़ोन नंबर अवेलेबल था फ़ोन आ गया है, और जिनकी ईमेल एड्रेस अवेलेबल थी हमारे पास उनके ईमेल एड्रेस आ गए हैं। इस प्रकार आप इस ब्लैंक का यूज़ कर सकते हैं इफ़ के साथ। अगर आप केवल इस ब्लैंक फंक्शन का यूज़ करेंगे तो यह फंक्शन आपको बताता है कि आपका कौन सा सेल ब्लैंक है और कौन सा नहीं। जो सेल आपका ब्लैंक है उस पर यह आपको ट्रू शो कराएगा और जो सेल आपका ब्लैंक नहीं होगा उस पर आपको यह फॉल्स शो कराएगा। और इफ़ के साथ इसका कैसे यूज़ किया जाता है आप लोगों ने देख ही लिया है। तो चलिए फटाफट से लाइक कर दीजिए और एक कमेंट कर दीजिए। Thank you so much for watching guys.